Bihar के इस मंदिर में सीता माता ने किया था पहली बार छठ। क्या आप जानते हैं कि हिंदुओं का महापर्व छठ की शुरुआत किसने की थी? क्या आप जानते हैं छठ का व्रत सबसे पहले इस देश में किसने किया था? क्या आपको यह मालूम है कि Chhath Mahaparva की शुरुआत कहाँ से हुआ था? क्या आपको यह जानकारी है कि Chhath Mahaparva सबसे पहले किस मंदिर में मनाया गया था? यदि नहीं तो आइए हम इन सभी सवालों के जवाब दे रहे हैं। Bihar में छठ का पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। छठ एक ऐसा महापर्व है जिसमें पवित्रता और शुद्धता का पग पग पर अत्यधिक ख्याल रखा जाता है। यह पर्व अब न केवल Bihar में बल्कि देश के कई अन्य राज्यों से लेकर विदेशों तक में मनाया जाने लगा है। इसी बात से इस महापर्व की महत्ता को समझा जा सकता है। आपको बता दें कि सबसे पहले इस देश में छठ का महापर्व Sita Maiya ने किया था। Treta Yuga में जनक की दुलारी भगवान श्री राम की पत्नी Mata Sita ही वह पहली महान नारी है जिसने इस पर्व के व्रत को सबसे पहली बार किया था। तब से यह पर्व हिंदू धर्म का एक अति महत्वपूर्ण पर्व बन गया और प्रतिवर्ष एक नहीं, दो बार यह पर्व मनाया जाता है। Bihar के मुंगेर शहर को वह सौभाग्य मिला है जहां पर Mata Sita ने सबसे पहले छठ का व्रत पूजन संपन्न किया था। मुंगेर के Sitacharan मंदिर ही वह पवित्र स्थल है जो Mata Sita के छठ पर्व करने की गवाही देता है। जी हाँ, इसी मंदिर में प्रभु राम की प्राणप्रिया Sita Maiya ने पहली बार छठ किया था। यहाँ उनके चरण पड़े थे, इसलिए इस स्थान का नाम sita charan mandir पड़ गया। दूर दूर से लोग यहाँ पर आकर छठ का व्रत पूर्ण करते हैं, जिससे उनकी मनोकामनाएं पूरी होती है। मुंगेर के गंगा तट पर स्थित इस मंदिर में Mata Sita के चरण चिन्ह को आज भी देखा जा सकता है। वाल्मीकि रामायण को अगर ध्यान से पढ़ा जाए तो यह वर्णन मिलता है कि मुंगेर के इस मंदिर में जहां पर माँ सीता के चरण चिन्ह स्थापित है, वहां पर रहकर माता ने लगातार छह दिनों तक छठी मैया की पूजा अर्चना की थी। कहा ऐसा भी जाता है कि जब भगवान श्री राम ने चौदह वर्षों के कठिन वनवास के बाद अयोध्या लौटे तो ऋषि मुनियों ने उन्हें रावण की हत्या के पाप से मुक्ति हेतु एक राजसूय यज्ञ करने को कहा था। किंतु जब इस यज्ञ में आने के लिए मुद्गल ऋषि को निमंत्रण दिया गया तो उन्होंने भगवान राम को अपने ही आश्रम पर आने का आमंत्रण दिया। तब Mata Sita के साथ प्रभु श्री राम मुद्गल ऋषि के आश्रम पर आए, जहां उन ऋषि जी ने उन्हें पूजा की विधि बताई थी। मुद्गल ऋषि ने Mata Sita को भगवान सूर्य की षष्ठी व्रत करने को कहा। Mata Sita ने उनकी आज्ञा के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में षष्ठी तिथि को सूर्योपासना की थी। मुंगेर का यह मंदिर sita charan mandir के नाम से दूर दूर तक प्रसिद्ध है।
सालों भर इस मंदिर में माता सीता के चरण चिन्ह देखने को लोग आते रहते हैं और माता सीता के पवित्र चरण चिन्ह पर श्रद्धालु मत्था टेकते हैं। उल्लेखनीय है कि इस छठ व्रत के परिणाम स्वरूप ही माता सीता की पवित्र कोख से लव और कुश जैसे महान पुत्रों का जन्म हुआ था। संभवतः इस कारण से भी छठ व्रत को अनेक विवाहित स्त्रियां संतान प्राप्ति की कामना से करती है और उनकी मनोकामनाएं पूरी भी होती है। माता सीता के छठ व्रत करने और इस मंदिर की कहानी सुनकर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।